तो हेलो इंग्जिनेर्स वेलकम बैक तो आज की इस वीडियो में देखेंगे स्प्लिट अलिमेंट को हम लोग कैसे यूज करते हैं हम अपने रैविट अके टेक्टर में ठीक है तो यहां पर रैविट में जाते हैं यहां पर पहले तो मैं कुछ वॉल बना लेता हूं ठीक है यहां पर एक सिंपल वॉल बनाऊंगा मैं यह इस तरीके से कुछ वॉल बना लिया ठीक है इसको एक पर डाइमिशनिंग करके दिखा देता हूं आप लोग को यहां से यहां तक साथ जार कुछ यह मेरा ठीक है अब जाके मैं इसको जब मैं 3D में देखूंगा और इसको यह ठीक है यह मेरा भी कलर होगय है इसको एक हाइट दे रहेते बहुत ज़्यादा बड़ा लग रहे हैं कितना 3000 दे देते हैं अब मुझे क्या करना है यह वाल को 20 से काटना है मतलब कि मेरे को इस साइट दूसरा कलर चीए और इस साइट दूसरा कलर चीए अब वह कैसे पॉसिबल होगा वह पॉसिबल होगा आपका विद्धी हेल्प फिर से आजाता हूं आपको मौडिफाइट टैप में जाना है और य जो इसके बाद विदि वीडियो तो यहां पर मैं इसको क्लिक कर दिया कि आप आपको क्या करना है तो रही है की और यह प्र पर इसको कितना भी काट सकते यहां आपके यहां जो यहां पर क्लिक करते जा रहें इसलिए मेरा कट होते जा रहे हूंँ मेरा यह कमांड के बाहर आ जाएगा ठीक है इहां पर मैं इसको किसार कटा नहीं है पर यहां पर देख सकते ही सिंगर प्भाट हुआ जैसे माइस को पिन्ट करूंगा यहां पर यहां पे कुछ और अलग कर रहा हूं यहां पे कल अलग कर दिया यहां पे कुछ और ठीक है दोस्तों तो इस तरीकी से आप लोग यहां पे इसका यूज कर सकते हो split element का अभी तो क्या हो रहा है यह वाटिकल कट है अगर आपको horizontally काटना है तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा फिर से आप लोग को स्प्लिट आलिमेंट में जाना पड़ेगा और यहां पर देख सकते हैं दोस्तों आपको option दे रहा है यह क्या और नीचे से आपको कितना काटना है अब देखो यहां पर नीचे से मैं इसको 800 काट दिया यह वाला portion करें मतलब यह जो वूर्ण टैक्शर वाला दीक रहा है यह वाला आपका कर आब जैसे मुझे इसमें काटना आ हैmaँ यहां पर कड़ गया इधर कड़ गया काड़ आप यहां कर गया और इधर भी कर आप जैसे मुझे से कलर भी करना है तो मैं आपक इसमें जाउंग होगा कोई भी नॉर्मा कलर लेते जाते हैं हम लोग कि देख लोग कलर होते जा रहा है मेरा यहां पर ठीक है दो तो इस तरीके से आप लोग यहां पर इसका यूज़ करेंगे है ओके तो यह होता है आपका स्प्लिट अपर चीज़ आपको बताता हूं है यहां पर पहले में रैंडम कुछ एक चीज बना लेता हूं जिससे आप लोग और अच्छे से क्लियर होगा यहां पर वॉल बना लिया मैंने ठीक है इस तरीक से कुछ बनाया मैंने एक टो दोर भी लगा देता हूं इधर अब मैं जाता हूं वापस से मोडिफाई में स्प्लिट एलमेंट में गया यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो डिलीट इनर सेग्मेंट दिया है ठीक है अब जैसे यह डिलीट इनर सेग्मेंट में क्लिक करता हूं अब जब भी स्प्लिट कर दिया और एक क्लिक कर दिया तो देखो कि क्या कर देगा मेरा कट कर देगा तभी वहां पर हमारी होती है आपको बता रहा हूं कि अगर आपका इस तरीके से कट करेगा अधर वासी क्या करेगा जैसे में यहां पर फिर से यह अलग हो रही है यह अलग सेलेक्ट हुरी है और यहां पर जो मैंने वान मनायता है वो कड़ देffekt कैंड आ इनर इंठ संग मैं ओर यहां पर देख सकते आप हैं ठीक है तो यह होता है आपका स्प्लिट एलमेंट ठीक है रस्तों तो आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही नेश्ट वीडियो में और भी चीज़ें के बारे में जानेंगे सो थैंकिस सो मच